ओ Пर टासथ्यों आप अब से अमीद करते हैं भुद्व अच्छे होंगे आप सबीद ही여ओbas law थे आप नई साथियों को भी बहुत बहुत स्वागत है और भाई लाइक शक्क्राइब शेर कमेंट जरूर करिएrit वैसे आप लोगों का बहुत अच्छा माया दुलार प्यार मिलता आ रहा है मुझे और उम्मीद है कि आंगे भी मिलता आही और जल्दी सी जल देख़ा सब्सक्राइबर पुजा हो तब भाई यार आज कि वीडियो में बड़ी थोड़ी से मौन मन में बहुत सारी आज कि आप लोगों साथ साजा करूं मन को थोड़ी से ठंड़क मेरे हलका सा सुकून मैसूस हो तो मेरा कहना सिंपल सा है कि आर आज के इसे जमाने में समझ नहीं आता किस के उपर भरुसा करें किस के उपर ना करें यहां हर को ही अच्छाई का मुखोटा पहने हुए खड़ा वह हमां चाहने वाला है कि फिर नावरा करने वाला तो कभी में मैं आकश पर हमाँ के ही बातों को मानते हैं हम दो की मान लेते नहीं हम हमें तक की कि में साथ हुआ है था Вам 52. क्युक्यार में अधेकतर देखा हुआ अपनों के साथ next अधेकतर होता है कि अपनों को अपने ठग लेते हैं और अपने ही अपनों को दुख देते हैं तो मेरा सिंपल सा कहना ये है कि कभी-कभी ये अधिक तर देखने के लिए मिलता है सुनने के लिए मिलता है जब हमारे गाओं में जब हमारे गाओं में जब हमारे बेहन बेटी आया या तो हम जब बड़े होते हैं तो हमारे साथ तरह तरह की बाते सुनने के लिए देखने के लिए मिलते हैं आप कहो कि कैसे बाते हैं तो जैसे की लड़का साधी के उम्रे के लिए होगा ये तो लड़की तो उनकी जो अपने होते हैं चाहने वाले कहना चाहिए या मैं तो नहीं जानता कि वो नाम के लिए अपने होते हैं कि किस लिए होते हैं समझ नहीं आता है वो कहेंगे कि वो लड़का ऐसा है मतलब अपना दाल गलाने का कोशिस करेंगे और कहेंगे किया मेरे तरफ से इसकी रिष्टा यहां पक्का हो जाता पर वो लोग उस परड़ाम से वाकिपनी होते जो इस परड़ाम के बाद घटने वाला घटना होता है अगर हाँ अगर जीवन साथी सही मिल गया तो ठीक है जिन्दगी बले बले और जीवन साथी सही नही जो माबाप के खिलाब साधी करने वालों मैं दिकतर यह देखने के लिए मिला है कि जब पती पतिने दोनों के बीच में बहुत सारी बिवादें खड़े हो जाते हैं और कभी-कभी ऐसा नौबत आता है कि एक दूसरे से अलग होने की बात आ जाता है बच्चों को अपने- मतलब यह है कि सुख में सब लोग साथ से रहते हैं कि मैं तुम्हार यह लगता हूं मैं तुम्हारा वो लगता हूं ऐसा हूं वैसा हूं पर जब दुख खड़ा होता है तो कोई साथ नहीं देता साथ वही देगा जो अपने माता-पिता होंगे अपने भाई-बिन वही उन्होंने बहुत सारे चीज़ें करें जो तुम्हाले ठीक रहेगा तुम्हाले ठीक नहीं रहेगा उसके मुताबिक काम हुआ और लड़ाई जगड़े बहुत सारे हुए और मैंने कहा कि आप बहुत सारे चीज़ों में आप हम ऐसा साथ रहे हम ऐसा खाड़े रहे पर आप स कि आप इनके जो समस्या हैं उन समस्याओं को समधन करने के लिए कुछ कुछ सलाह बताएं कुछ रीत बताएं तो उन्होंने कहा कि मैं इन चीज़ों पर नहीं पढ़ना चाहती मैं इन चीज़ों से दूर रहती हूं ऐसा वैसा तो पर देखो तुम किसी का जिन्दगी में हो क्यों ना वो दुख हो परस्तिती कुछ भी हो परा उन चीज़ों से हमें हम ऐसा सोच समझ कर ही कदम उठाना चाहिए और अधिक तर जो यूवा लड़की लड़की है उन चीज़ों को भी सोचना बहुत जरूरी है कि भाई देखो जिन्दगी फर माबाप साथ देंगे ह आ ठीज़ों क्यों हम आण चाहिए अर चीजा सुक में हो दुख में तो क्यों हमें दूसरे के बातों में आना यार बता भी बताव होता है और हम किसे को कह भी नहीं सखते कि मेरे साथ ये हो गया वो हो गया भाई पच्टावा जंदी की भर लागा रहता है कि या रहा अगर कि कि अपने दिल के सुनना चाहिए और Мातापता के सुनन चाहिए और मन मैं तो बहुत सारी सवाल बहुत सारी बाते हैं पर क्या कहूं मन की बात मन ही जानता है कि दिखावा सामने से तो हसते मुस्कराते रहते हैं पर अंदर ही अंदर कितनी दुख है कितनी तकलिय कितनी परिसानिया है वह मन ही जानता है और हम जानते हैं तो कोई बात नहीं लाइब में होता रहता है चोटे बड़े उतार चढ़ावाता रहता है पर हमें कभी अपने जिंदगी से निरासनी होना चाहिए और गलत कदम नहीं उठाना चाहिए जिंदगी को हसकर जीना चाहिए यहीं बातों के साथ अपना ब्लॉग को यहीं समाप्त अगर भीजिए वीडियो को लाइक करें सिस्क्राइब करें और मत बस है तो से करिए और कमेंट करके डाया है कि आप हमार nessa बहूंद देखते हैं और आप को एक और अपना ख्यार रखना